नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सीढ़ियां घर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। अगर आपकी सीढ़ियां अच्छे से नहीं बनी है तो फ्यूचर में आपको बहुत सारी समस्याएं आने वाली हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि मात्र 6 फीट बाई 6 फीट में सीढ़ी हम कैसे बनाएंगे ताकि फ्यूचर में उन्हें यूज करते हुए समस्याएं ना आए। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देख के जाना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबा के जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप किसी भी साइज में staircase बना रहे हो, ये पांच चीजें आपकी हमेशा लगेंगी। पहला है राइजर, यानी स्टेप की हाइट कितनी होनी चाहिए। दूसरा है ट्रेड, यानी स्टेप की लेंथ कितनी होनी चाहिए ताकि आपका पैर पूरा आ जाए, क्योंकि पैर पूरा नहीं आता कई बार और उससे फ्यूचर में आपको जॉइंट पेन होने की संभावना है। तीसरा है फ्लाइट थिकनेस, यानी जो आपकी staircase है उसके नीचे का जो स्लैब है वो कितना होना चाहिए ताकि वो टूटे नहीं। चौथा है आपका स्टेप विड्थ। दोस्तों, आपकी स्टेप की विड्थ कितनी होनी चाहिए ताकि आप सामान नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे आराम से ले पाए। और पांचवा है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपकी सीढ़ियों का एंगल, आपके staircase का एंगल कितना होना चाहिए। अगर आपका दोस्तों एंगल सही नहीं है, आपको लगेगा आप staircase नहीं बल्कि पहाड़ चढ़ रहे हैं, तो एंगल सही रखना बहुत जरूरी है। दोस्तों, पहला पॉइंट है राइजर। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बता रखा है कि राइजर की हाइट आप डिफॉल्ट 6 इंच रखें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा रखते हैं तो हमारे घर में बुजुर्ग लोग होते हैं या बीमार महिला होती है जिनको नीचे से ऊपर चढ़ने में और ऊपर से नीचे उतरने में काफ़ी परेशानी हो सकती है फ्यूचर में। बट दोस्तों, क्योंकि हमारे पास स्पेस अभी 6 फीट बाई 6 फीट है और ये बहुत ही कम स्पेस है और स्लैब की हाइट यानी लिंटर की हाइट 10 फीट है, एक फीट में होते हैं 12 इंच, 10 फीट में होंगे 120 इंच। तो दोस्तों यहाँ पर हम राइजर रखेंगे 8 इंच। अब दोस्तों 8 इंच का हमने राइजर रखा है। अब हम देखते हैं हमारे नंबर ऑफ स्टेप्स कितने आते हैं। तो 120 इंच जो कि स्लैब की हाइट है उसको हम डिवाइड करेंगे 8 इंच से, तो निकल के आता है 15 नंबर ऑफ राइजर्स, यानी हमारी इस 6 बाई 6 की सीढ़ी में 15 नंबर ऑफ राइजर्स लगेंगे। दोस्तों अगला पॉइंट है ट्रेड यानी स्टेप की लेंथ। दोस्तों मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बता रखा है आपको ट्रेड का डिफॉल्ट लेंथ 10 इंच रखनी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है अगर आप ट्रेड की लेंथ कम रखते हैं तो आपको नीचे से ऊपर चढ़ने में काफी परेशानी आती है, क्योंकि पूरा का पूरा पैर ही नहीं आ पाता और उसकी वजह से जॉइंट पेन, बैक पेन जैसी बीमारियां भी फैमिली के अंदर होने लगती हैं। अब दोस्तों छह बाई छह की स्टेयर के अंदर हम ट्रेड की लेंथ रखेंगे 9 इंच। अब दोस्तों हम निकालेंगे नंबर ऑफ ट्रेड यानी कितने हमारे स्टेप्स लगेंगे छह बाई छह की स्टेयर के अंदर। इसको निकालने का बहुत ही आसान फॉर्मूला है जो कि है आर माइनस वन यानी राइजर माइनस वन। तो दोस्तों राइजर हमारे पास आए थे 15 नंबर ऑफ राइजर्स, तो 15 माइनस वन यानी 14, यानी 14 आपके स्टेप्स होंगे, 14 ट्रेड्स दोस्तों आपके छह बाई छह की staircase में लगेंगे। दोस्तों अगला पॉइंट है फ्लाइट थिकनेस। दोस्तों छह बाई छह staircase के अंदर आपको साढ़े चार इंच की फ्लाइट थिकनेस रखनी है। इससे ज़्यादा रखेंगे तो वो हैवी होने के कारण कोलैप्स हो सकती है और इससे कम रखेंगे तो वैसी वीक होने के कारण वो टूट जाएगी। तो साढ़े चार इंच की आप फ्लाइट थिकनेस रखें। दोस्तों अगला पॉइंट है स्टेप विड्थ। दोस्तों छह बाई छह की staircase के अंदर आपको स्टेप विड्थ रखनी है 3 फीट। इसमें बहुत सारे लोग गलती करते हैं, स्टेप विड्थ को घटा देते हैं और जिसकी वजह से वो नीचे से सामान ऊपर ले जाना या ऊपर से सामान नीचे उतारने में बहुत परेशानी होती है, वो फिर आपको बाहर के बाहर ही करना होगा। तो स्टेप विड्थ को आप रखें तीन फीट। दोस्तों अगला पॉइंट है स्टेयर एंगल। दोस्तों एंगल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक स्टडी के अनुसार अगर आपकी स्टेयर सही से नहीं बनी हुई है तो आपको साइकोलॉजिकल इंपैक्ट हो सकते हैं, जैसे कि स्ट्रेस और फ्रस्ट्रेशन, और जिसकी वजह से आपकी मेंटल हेल्थ भी खराब हो सकती है। दोस्तों छह बाई छह की staircase के अंदर आपका एंगल आएगा 40 डिग्री। एंगल निकालने का बहुत ही आसान तरीका है। Angle is equals to tan inverse riser divided by tread. तो angle is equal to tan inverse आठ इंच जो हमारा राइजर था डिवाइडेड बाई नौ इंच जो हमारा ट्रेड था, और एंगल आएगा अप्रोक्सीमेटली आपका 40 डिग्री। तो छह बाई छह के अंदर आपका 40 डिग्री का एंगल हो गया है। दोस्तों अगर आपको कोई भी इशू आ रहा है अपने staircase का एंगल निकालने में तो नीचे जरूर कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने की। चलिए दोस्तों देखते हैं हमारा छह बाई छह में staircase कैसे बन के निकला है। दोस्तों इसमें स्टार्टिंग के तीन फीट सात इंच में मैंने पांच स्टेप्स रखे हैं जो कि नौ नौ इंच के हैं। उसके बाद दो फीट तीन इंच में आपका लैंडिंग स्टेप है। दो फीट तीन इंच मैंने इसलिए रखा है ताकि आपको नीचे से ऊपर जाते हुए और ऊपर से नीचे सामान उतारते हुए कोई परेशानी ना हो। और उसके बाद ऊपर चढ़ते हुए लैंडिंग स्टेप से 10, 11, 12, 13, 14 ये आपका स्लैब में जाके कनेक्ट हो जाएगा। दोस्तों staircase की विड्थ तीन फीट है, जैसे कि मैं आपको समझाया था, कम होगी तो staircase किसी काम का नहीं है। दोस्तों जो आपका लैंडिंग स्टेप है छः सात आठ नौ, ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। दोस्तों डिज़ाइन मैंने आपके लिए बनाया ताकि आप आसानी से समझ सकें कि मैंने लैंडिंग स्टेप को किस तरह से काटा है। छः सात आठ नौ और राइज़र की हाइट आप जानते ही हैं जो कि है आठ इंच। और ये बनने के बाद दोस्तों इतनी हाइट गेन कर लेंगे। यहाँ से आप देख रहे हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक ये इतनी हाइट यहाँ पर गेन कर लेंगे। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको आसानी से समझ में आ गया होगा कि लैंडिंग स्टेप को किस तरह से काटा गया है।
दोस्तों अगर आप घर बैठे नक्शा बना के पैसा कमाना चाहते हैं तो हम आपके लिए लेके आए हैं two D house designing course, जो कि लाइव ट्रेनिंग होगी दोस्तों, और इसके साथ आपको मिलेगा 100% प्लेसमेंट, यानी कि इस कोर्स के खत्म होने के बाद आप नक्शे बना के पैसा कमाना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों हम आपको सिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप बहुत आसान तरीके से, ताकि आप आसानी से सब कुछ सीख जाएं, और साथ ही साथ आपको सिखाएंगे कि क्लाइंट हैंडलिंग कैसे करनी है, क्लाइंट को हैंडल कैसे करना है, क्लाइंट से क्या बात करनी है और अपने सारे क्लाइंट्स को कैसे मैनेज करना है। तो आप घर बैठे ही शुरू कर सकते हैं। सिर्फ आपको नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करना है दोस्तों, व्हाट्सएप नहीं करना है, कॉल करना है नीचे दिए हुए नंबर पर। दोस्तों आपका कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट करके मुझसे पूछे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।